नमस्कार में आदिते सिंग, सोनम शुकला के मर्डर मिस्ट्री को कैसे दिया गया अंचाम, आखिर कब मिलेगा परिवार को न्याय, न्याय की गुहार में कल परिवार वाले करेंगे मूख आंदोलन, क्या न्याय के लिए मात्र आंदोलन सहारा, कोई इस मसले को लव जिहाद स चरेड छत विछत अवस्था में मिला, मृत्का की पहचान सोनम शुकला की तौर पर हुई, नीट की तयारी कर रही इस 18 वर्षी छात्रा की हत्या के आरोप में, पुलिस ने उसकी पडोस में ही रहने वाले कथित बॉयफरेंड को पकड़ा, आरोपी की पहचान 23 साल के शाह बेज के तौर पर हुई, आईए जानते हैं कि ये पूरा मसला क्या है? पुलिस को मिलते ही पुलिस वहाँ पहुची, जिसके बाद पता चला कि मृत शरीर लड़की का है और उसके हाथ पैर बंधे हुए हैं, शाव की हालत काफी बिगड चुकी थी, जिस वज़े से लड़की को पहचान पाना काफी मुश्किल हो गया था, शाव की पहचान करने के लिए पुलिस ने शाव की तश्वीर को पुलिस वाटसेप ग्रूप में शेयर किया, तब जाकर कही पुलिस को ये पता चल पाया कि इसी कद्वकाथी की लड़की की गुमशूदगी की रिपोर्ट गोरे गाउं पस्चिम से दर्ज कराई गई है, फिर क्या था, शाव की पहचान करने के लिए सोनम के परिजनों को बुलाया गया, शाव को देखने के बाद इस बात का खुलासा हुआ कि ये लड़की कोई और नहीं बलकी 18 वर्षी सोनम शुकला ही है, शुरुवाती जाश में पता चला कि जिस दिन सोनम गायब हुई थी, उसी रात तकरीबन 11 ब पता चला कि थोड़े ही देर बाद अंसारी ने इस पूरे हत्यकान का सचुगल दिया, अंसारी ने यह भी कहा कि वो सोनम को चाहता था, इसलिए उसने सोनम को उस दिन अपने घर पर बुलाया था, और वह घर पर अकेला था, उसके माता पिता भी घर पर नहीं थे, जब सोन अंसारी के घर प पहुझी, तो सोनम और अंसारी के बीच किसी बात को लेकर नोगजोग शुरू हुई, नोगजोग के बीच ही अंसारी ने घर में रखे, इंटरनेट के वायर से सोनम की गला खोटकर हत्या कर दी, उसके बाद सोनम के हाथ पैर को बांध कर बोरे में भर दि कि सोनम के शव को मचलियां खाल जाएंगी और ये राज राज ही रह जाएगा हाला कि अंसारी अभी पुलिस के गिरफ्त में है और उस पर आगे की कारेवाई जारी है Bureau Report, Anti-Corruption News